दोस्तों, हम हैं पपीता की फ़ील्ड में और पौधे की बात करें तो इस तरह से यहाँ पर फ्रूट स्टार्ट हुए हैं लगना। काफ़ी अच्छा क्वांटिटी में है, पर कहीं पर क्वांटिटी है और कहीं पर खाली है, उसके पीछे क्या रीज़न है वो भी समझेंगे। जैसे देख पाएँ अगर तो ये पूरा का पूरा पौधा टेढ़ा, यहाँ नीचे से बेस इसका टेढ़ा है और ये एकदम स्ट्रेट निकल कर गया है। ये पूरा पौधा थोड़ा टेढ़ा है। तो इसका कहने का मतलब मेरा ये है कि नीचे का बेस इसका काफ़ी अच्छा बना हुआ है और बेड जो बना था वो बारिश के पानी में सारा बहकर ख़त्म हो गया है। यहाँ पर बहुत कम बेड रह गया है, जबकि इसमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रखता है बेड बनाना। अगर बेड प्रॉपर हो तो वाकई में बहुत ज़्यादा अच्छा मज़ा आता है। और इस तरह के पौधे तो कुछ काम के है ही नहीं। अगर कोई हो पौधा इस तरह से प्लाट में तो इनको निकाल देना ज़्यादा अच्छा होता है, ताकि दूसरे पौधे पास वाले ज़्यादा अच्छे से डेवलप हो पाएँ। और डबल ड्रिप है यहाँ पर पूरा, ये एक ड्रिप उधर डला हुआ है और एक ये इधर ड्रिप डला हुआ है। वेराइटी की अगर बात करें तो सेवन एट सिक्स वेराइटी है यहाँ पर। और ग्राफ की अगर बात करें तो ये नौ फीट का ग्राफ है यहाँ पर। ये लाइन टू लाइन नौ फीट है और पौधे से पौधे की जो डिस्टेंस है वो पाँच फीट की डिस्टेंस पे है। और इसी में जो हमने एक और वैरायटी देखी है पंद्रह नंबर, उसका भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला है देखने को। तो प्लाट में माल तो है पर फिर भी कम है, जो क्वांटिटी चाहिए वो क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों यहाँ पर कम है। जैसे ये वाला पौधा है, ये फिर से काफ़ी टेढ़ा है और नीचे का बेस इसका भी काफ़ी अच्छा बना है। तो फ्रूट आप देख सकते हैं, काफ़ी सारे फ्रूट लगे हुए हैं। फ्रूट की संख्या अगर गिनती करें अपन तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, अप्रोक्स तीस और कहीं पर पंद्रह, कहीं पर बारह, ऐसे भी फ्रूट है। अभी यहाँ पर सब कुछ अच्छा है पर बेड कमज़ोर है केवल, बाकी गोबर खाद तो डला नहीं है। और मिट्टी की भी अगर बात करें तो कंकरीली पथरीली मिट्टी है, ये इस तरह से पत्थर ही पत्थर है इसमें। पानी की भी अभी गैप चली गई थी इसमें, पानी कम समय में कम दे पाए थे, फिर भी प्लाट काफ़ी अच्छा है। तो और ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स अगर लेना है तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि नाली होना ही ज़रूरी है। अगर ज़्यादा गहरी नाली रहेगी और ये पूरा पाली रहेगी मतलब ये बेड बन गया है। तो यहाँ पर कम से कम दो से ढाई फीट की चौड़ी नाली हो और इधर मिट्टी चली जाएगी अगर तो ये बेड बन जाता है। और ऐसा हर वे में, हर लाइन में इस तरह से कर दें अगर तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। अभी ये डेली फीडिंग वाली क्रॉप होती है, एक होता है स्टोरेज वाला, तो इसमें स्टोरेज का रोल बहुत कम होता है क्योंकि इसमें अंदर से पोल होता है, पूरा पोला आता है, तो स्टोरेज की कैपेसिटी इसमें बहुत कम होती है। इसको पर डे एक रोज़ छोड़कर दो रोज़ छोड़कर जो भी न्यूट्रिएंट की सिस्टम होता है, वो उसके हिसाब से अगर इसको चलाते हैं तो ये बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देने वाली क्रॉप है और पैसा भी काफ़ी अच्छा पैसा बनता है इसमें। आप देख पा रहे होंगे इस तरह से इसमें फ्रूट लगे हुए हैं। और अब फ्रूट केयर की बात करें तो यहाँ पर अब अगर फ्रूट की केयर कर ली जाए तो अच्छा रेट भी और पे, पेमेंट अच्छा बन सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ समझ में आ रही है कि पानी की कमी जैसे अभी रही थी उसकी वजह से इसने इसकी बॉडी के अंदर का जो भी था वो भी लेना शुरू कर दिया और ये नीचे के पत्ते गलने शुरू हो गए। तो पूरी फ़ील्ड में पत्ते गल रहे हैं और पत्ते गलना नहीं चाहिए, जबकि जो ग्राफ है, ग्राफ के हिसाब से तो ये बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और अभी बहुत सी जगह हम देखते हैं तो कोई पाँच बाई छः लगा देता है, पाँच बाई सात आठ लगा देते हैं, वो ग्राफ बिल्कुल गड़बड़ है। ग्राफ ये ज़्यादा अच्छा है और इसमें एक और बहुत अच्छा प्लस है कि वायरस नहीं है किसी तरह का। तो ये एक बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है इस फ़ील्ड को। ये पूरी की पूरी फ़ील्ड स्वस्थ है, वायरस फ्री है, अच्छी है। तो अब यहाँ पर पानी तो मिल ही रहा है, पानी के साथ साथ इसको भोजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, भोजन की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। अगर भोजन प्रॉपर मिलता है तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। और अभी इसको सल्फ्यूरिक एसिड का ट्रीटमेंट कर देना चाहिए अभी वो अवस्था में। तो अगर सल्फ्यूरिक एसिड की ट्रीटमेंट होता है तो एक तो ड्रिप भी क्लीन होती है, दूसरा ज़मीन के अंदर जो पीएच गड़बड़ हुआ है वो भी मैनेज हो जाएगा और इसको जो क्षतिपूर्ति हुई है वो भी पूर्ति हो जाएगी। तो वाइट रूट अच्छी डेवलप होगी और नया भोजन फिर से बनेगा। बेसल डोज इसमें कम गया है, बेसल डोज भी इसको बहुत इंपॉर्टेंट रखता है कि बेसल डोज जाना चाहिए था, तो बेसल डोज भी इसमें कम गया है। बाकी आपको ये फील्ड कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।